नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के आज के एपिसोड में हम कान के दर्द के बारे में बात करने वाले हैं। जानेंगे कि कान में दर्द किन कारणों से हो सकता है, इससे आराम किस तरीके से मिलेगा और ये सब कुछ समझाने के लिए इस वक्त मेरे साथ बैठी हैं डॉक्टर रश्मि प्रसाद, जो कि बिहार के सबसे जाने माने ईएनटी स्पेशलिस्ट में से एक हैं। सबसे पहले मैम नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much.
Ma'am, लोग कान में दर्द से काफ़ी परेशान रहते हैं, कारण क्या है लोग अक्सर समझ नहीं पाते हैं। तो आज मैं चाहूँगी आप दर्शकों को ये बताएं कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से ये समस्या होती है और ज़रूरी है कि ये समस्या कान के अंदर ही हो।
हाँ, मेरे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं कान में दर्द लेके। तो कान में दर्द के बहुत सारे कारण हैं। एक तो ये है कि कान में ही प्रॉब्लम है और कान का दर्द है। तो वो क्या-क्या हो सकती है? अगर आपने कान को बहुत सारे लोग कान को साफ़ करने के लिए बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, उसके बाद वो अंदर के एरिया को स्क्रैच करने के बाद उनके कान में दर्द शुरू हो जाती है। या बहुत सारे लोग हैं जिनका कान का चदरा फटा हुआ है, कान से पानी आता है, तो इन्फेक्शन के कारण भी उनके कान में दर्द होता है। तो ये सब तो हो गई कि तकलीफ़ आपके कान में ही है या आपने कुछ किया है या इन्फेक्शन के कारण कुछ हुआ है और वो कान के अंदर तकलीफ़ है। कुछ तकलीफ़ें ऐसी हैं जिसमें कान में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, बट दूसरी जगह प्रॉब्लम होता है और पेशेंट हमारे पास आते हैं कान में दर्द लेके। ये क्या होता है, इसे रेफर्ड पेन कहते हैं। रेफर्ड पेन क्या, तकलीफ कान में नहीं है बट तकलीफ कहीं और है और उस तकलीफ की वजह से आपके कान में तकलीफ हो रही है। तो क्या क्या ऐसी तकलीफें हो सकती है? मेरे बहुत सारे कारण ऐसे होते हैं कि ये जो कान के आगे का हिस्सा है, इसे यहाँ पे एक जॉइंट होता है, जैसे शरीर के दूसरे जगह दूसरे हिस्से में जॉइंट होती है, उसी तरह यहाँ भी एक जॉइंट है जिसे टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट कहते हैं। आप ऐसे करके जब मुंह खोलोगे और बंद करोगे तो आप इस जॉइंट को फील भी कर सकते हैं। जैसे कि दूसरे जॉइंट में दर्द होता है, सेम ये भी जॉइंट उसी तरह से है। इस जॉइंट में भी कभी-कभी ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या हो जाती है। वो आप कैसे पहचानोगे? जब आप मुंह खोलोगे और बंद करोगे जैसे, तो ये जॉइंट को जब आप छुएंगे तो वहाँ पे दर्द होगा। इसका मतलब है कि इस जॉइंट का टेंडरनेस है। तो इस जॉइंट के कारण भी कान में तकलीफ होती है। हम लोगों ने बहुत सारे पेशेंट्स ऐसा देखा है जो बोलते हैं कान के अंदर तकलीफ है, बट कान में तकलीफ नहीं है, वो आगे के जॉइंट के कारण उनके कान में तकलीफ होती है और लोगों को लगता नहीं है कि कान में नहीं, कान के बाहर के हिस्से के कारण कान के अंदर तकलीफ हो रही है। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, सॉफ्ट डाइट लीजिए। अगर जिस हिस्से के जॉइंट का प्रॉब्लम है, सॉफ्ट उस तरफ से कोई हार्ड चीज़ें नहीं चबानी है। उस जगह पे हम लोग हॉट फर्मेंटेशन करने के लिए कहते हैं कि गर्म चीज़ से वहाँ पे हॉट बॉटल या गर्म पानी में इस तरह से लेके यहाँ सेकाई करने से भी जॉइंट को आराम मिलता है। ये जस्ट आप ऐसे ही ट्रीट कर सकते हैं जैसे कि दूसरे जॉइंट में जब पेन होता है तो सेम उसी तरह से उस जॉइंट को भी ट्रीट कर सकते हैं। सॉफ्ट डाइट लेना है, हॉट फर्मेंटेशन करना है और कुछ anti spasm anti spasm tablets, हम लोग एंटी मसल्स जो स्पाज्मोडिक, जो एंटी स्पाज्मोडिक टैबलेट्स आते हैं, उस तरह के टैबलेट्स जो मसल के स्पाज्म को कम करें, तो वो टैबलेट्स हम लोग प्रिस्क्राइब करते हैं।
और क्या कारण हो सकती है? जैसे कि गले में अगर आप में टूथ की समस्या है, बहुत सारे पेशेंट्स का हमने देखा है कि कान में दर्द है पर जब उनका मुंह देखते हैं तो कुछ केरीज टीथ रहते हैं, तो वो गले मुंह के दर्द के कारण आपके कान में भी दर्द हो सकती है। दूसरी बात है, जब आपके गले की कोई तकलीफ है तो वहाँ से भी आपको कान में तकलीफ हो सकती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि चेहरे का हर हिस्सा, चाहे वो मुंह का हो या गले का हो, वो सब जुड़ा रहता है। तो गले के दर्द से या दांत के दर्द से या टॉन्सिल के दर्द से भी आपके कान में दर्द हो सकता है, जिसे रेफर्ड पेन कहते हैं। तो कान में दर्द हमेशा कान की तकलीफ से नहीं होती है, किसी और जगह के हिस्से से भी कान में दर्द हो सकता है।
जी। उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहिबा ने जो बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।